Hello my lovely student, this is Mansi, welcome back to the channel. So in this session हम लोग कन्वेक्स मिरर के दो जो रे डायग्राम्स है वो डिस्कस करेंगे। लास्ट सेशन में हमने कनकेव मिरर के अपने छह रे डायग्राम्स डिस्कस किए थे, तो कनकेव मिरर के देखने के लिए आप लास्ट सेशन देख सकते हो। अभी यहाँ पे आते हैं, दो ही हैं इसमें सिंपल से। पहला है एट इन्फिनिटी। तो अगर ऑब्जेक्ट हमारा इन्फिनिटी पे है, अभी कनकेव का लास्ट हम वही करके आए कि अगर इन्फिनिटी पे हो, पहली बात तो रेज हमने कैसे ली थी, यहाँ से ली और इस तरीके से हमने ऐसे करके और ऐसे करके रेस पास करा दी, ठीक है। इसमें भी यही चीज लेते हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, हमें पता है अगर हमारी रेस जो है, अच्छा एरो लगा देते हैं पहले तो। सो, हमें पता है अगर हमारी रेस पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस के, सो वो क्या करती है, फोकस से पास होती है। बट ये हमारा कन्वेक्स मिरर है, तो एक्चुअल में देखो फोकस से पास होती है, मतलब यहां से ये इधर से पास हो गई एंड इधर से ये यहां से पास हो गई, ठीक है। फोकस से पास होना यही होता है, बट ये हमारा कन्वेक्स मिरर है, यहाँ पे फोकस कहाँ है हमारा, बिहाइंड द मिरर ये मीट कर रही है। एक्चुअल में बाहर कैसे जाएगी ये, अगर यहाँ पे ये इस तरीके से है तो देखो जरा यहाँ से जो एक्चुअल में हमें दिखेगा वो तो हमारी रिफ्लेक्टेड रे ऐसे चली गई और इधर से हमारी रिफ्लेक्टेड रे ऐसे चली गई। एरोस बना देते हैं, यहाँ पे इंसिडेंट रे है, यहाँ पे रिफ्लेक्टेड रे चली गई, यहाँ से इंसिडेंट रे है, यहाँ से हमारी रिफ्लेक्टेड रे चली गई। एक्चुअल में वो मीट कर रहे हैं मिरर के पीछे, ठीक है। बट हमें जो बाहर दिख रहा है वो दिख रहा है कि इसने यहाँ भेज दी लाइट, इसने यहाँ भेज दी, ठीक है। तो अब ये हो गया हमारा रे डायग्राम। इसमें भी हमें तीन चीजें बतानी है, तो तीन चीजें लिख लेते हैं। क्या क्या बताते हैं हम, पोजीशन बता दो, इसका साइज बता दो और हमें बताना होता है नेचर। तो पोजीशन कहाँ है, फोकस पे। सो पोजीशन फोकस पे, लेकिन कहाँ, behind the mirror. So mention करना जरूरी है कि भाई बिहाइंड द मिरर ये मीट कर रहे हैं। सो ये हो गया बिहाइंड द मिरर, एक आर मिस हो गया, एंड एट फोकस, ठीक है। अब साइज देखो कितना है, अगेन बहुत छोटा सा बनेगा पॉइंट साइज, सो हम इसको लिख सकते हैं हाईली डिमिनिश्ड या पॉइंट साइज, ठीक है, क्लियर है। लास्ट है नेचर। अब नेचर कहाँ है, पहली बात तो सिंपल सी, जो भी कन्वेक्स है, अगर इमेज हमारे मिरर के पीछे बन रही है तो इमेज वर्चुअल अपने आप हो जाती है। तो अगर ये इमेज वर्चुअल है तो वर्चुअल के साथ हमेशा इरेक्ट इमेज बनती है। So virtual and erect. I hope this is clear, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट पे आ जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा बिटवीन इन्फिनिटी एंड पी। मतलब इन्फिनिटी क्या है, मतलब बहुत दूर से, और पोल हमारा ये होता है, पोल और इन्फिनिटी के बीच में कहीं ऑब्जेक्ट बनाना है। सो यहाँ पे अपना ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। लेट्स सपोज ये है हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे पहली रे हमारी कैसे पास होगी, पहली इसको कलर चेंज करते हैं। सो, पहली रे हमारी पास होगी यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, इस तरीके से एरो लगा देंगे। ये हो गई, थोड़ी सी टेढ़ी होगी, दोबारा बनाती हूँ मैं। सो, इस तरीके से, एंड ये आ गया हमारा एरो, ठीक है। अब ये क्या होगा, फोकस से पास होगी, लेकिन फोकस से पास कैसे होगी, बिहाइंड द मिरर, इस तरीके से। हमें नहीं दिखेगी, हमें कैसे दिखेगी, हमारी रिफ्लेक्टेड रे क्या होगी, यहाँ से यूँ चली गई, ठीक है। समझ में आई ये चीज। तो एरो कहाँ लगेगा, इधर आई और यहाँ से यूँ रिफ्लेक्ट हो गई, ठीक है। पहली चीज समझ में आ गई। दूसरा है हमारा कि वो कर्वेचर से पास होती है, ठीक है, हम बोल लेते हैं ना। सो यहाँ से हमने लिया, डॉटेड लाइन से बना रही हूं मैं, इस तरीके से कर्वेचर से पास करा दी। अब देखो भाई, डॉटेड लाइन तो मिरर के पीछे चलती है, आगे सॉलिड लाइन से दिखाना पड़ेगा, तो हमने दिखा दिया जी एक रे आई थी इस तरीके से। आई कैसे है, ये कर्वेचर से है, तो यहाँ पे हम एरो लगाएँगे कि इस तरीके से आई। अच्छा थोड़ा सा जूम कर देती हूँ मैं इसको, छोटा छोटा सा हो गया ना, ज्यादा नहीं हो गया जूम, नॉर्मल आ जा भाई। चलो अब यहाँ पे हमने देखा एरो, एक सेकेंड सेंटर में लगा लेते हैं इसको। सो एरो इस तरीके से बनेगा और इसी पाथ पे वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी, ठीक है। तो अब बात आती है भाई हमारी इमेज कहाँ बनी। इमेज देख लो, इंटरसेक्शन पॉइंट कहाँ है, यहाँ पे है, दैट मींस इमेज हमारी यहाँ पे बनी है, ठीक है, समझ में आ गया। सो अब तीन चीजें हमें बतानी है, हमें बतानी है इमेज की पोजीशन, इमेज का साइज और इमेज का नेचर। सो पहला पोजीशन देखो कहाँ है, बिहाइंड द मिरर, और कहाँ है, पोल और फोकस के बीच में। So behind the mirror and between pole and focus, ठीक है, क्लियर। साइज देख लो ऑब्जेक्ट का ये है, इमेज का ये है, तो क्या है, डिमिनिश, छोटा साइज है। एंड लास्ट क्या बचा, नेचर देख लो हमारी इरेक्ट बनी है और बिहाइंड द मिरर तो वर्चुअल है, so that means virtual and erect, ठीक है, क्लियर है। सो समझ में आ गया। ये थे हमारे दो डाय-, रे डायग्राम्स कन्वेक्स मिरर के। अब आई होप आपको रे डायग्राम्स बनाने में मुश्किल नहीं होगी, आपको दोनों सेशंस में अच्छे से कनकेव मिरर और कन्वेक्स मिरर के रे डायग्राम्स बनाने आ पाएँगे और ये स-, जो पोजीशन, साइज, नेचर वगैरह बताना होता है वो आप आराम से बता पाओगे। Now I'll see you in the next video with the new session. Till then, take care, and if you haven't subscribed the channel, please make sure to subscribe the channel. Bye for now.